आज हम लोग सीखेंगे gas ka pressure के बारे में। एसी और फ्रिज में, मतलब कि जितने भी ठंडा करने वाली मशीनें हैं, उन सारे मशीनों में जो भी गैस प्रयोग किए जाते हैं उन सारे गैसों के प्रेशर क्या होते हैं, कितना पीएसआई गैस हमें डालना चाहिए फ्रिज में, एसी में, वाटर कूलर में, डीप फ्रीजर में कितना गैस चार्ज करना चाहिए और उसका जो स्टैंडिंग प्रेशर कितना है, रनिंग प्रेशर कितना है, डिस्चार्ज प्रेशर कितना, ये सारी चीज़ें आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे देखिए कौन कौन सी गैस है, पहले मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे देखिए एक, एक हमारी ये आर एक सौ चौंतीस है, बाईस गैस, छः सौ एक गैस, चार सौ दस गैस, बत्तीस गैस, हाइड्रोकार्बन गैस और दो सौ नब्बे गैस, ठीक है ना। तो ये इतने गैस ही हमारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम में, मतलब कि ठंडा करने वाली मशीनों में डाली जाती है इस टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे इतनी गैस है, तो इन सारे गैसों को जो स्टैंडिंग प्रेशर है और जो रनिंग प्रेशर है और जो डिस्चार्ज प्रेशर है, इसको क्लियरली समझेंगे, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। ये एकदम क्लियरली जितना हम लोग प्रेशर डालते हैं प्रैक्टिकली उतना प्रेशर यहाँ पे लिखा गया है, एकदम सही प्रेशर ये सब है। इसको आप लोगों को नज़र में रखना है और इसके ज़रिए से आपको गैस चार्ज करना है इतने प्रेशर ही, तो आपका जो सिस्टम है वो अच्छी तरीके से कूलिंग करेगा, ना ही गैस ज़्यादा होगी और ना ही कम होगा। यहाँ पे चलिए अब समझते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो गैस है वो है आर एक सौ चौंतीस ए गैस। जो आर एक सौ चौंतीस ए गैस है, ये गैस जो हमारा है, इसका जो रनिंग प्रेशर होता है, मतलब देखिए running pressure, standing pressure, discharge pressure पहले समझ लीजिए। रनिंग प्रेशर उसे कहते हैं जब मशीन चलती है हमारी, उस टाइम जब हम लोग इसका प्रेशर चेक करते हैं गैस का, तो वहाँ पे ये रनिंग प्रेशर बताता है, ठीक है। जब हमने फ्रिज को ऑन कर दिया, एसी को ऑन कर दिया, उस टाइम जो प्रेशर हमारा गेज बताएगा वो रनिंग प्रेशर होगा। और जिस टाइम में हमारी मशीन बंद होती है उस टाइम में जो हम लोग gas ka pressure चेक करते हैं वो होता है हमारा स्टैंडिंग प्रेशर, मतलब कि खड़ा हुआ सिस्टम बंद रहता है, खड़ा रहता है, उस टाइम जो प्रेशर चेक करते हैं उसे कहते हैं स्टैंडिंग प्रेशर। और जो डिस्चार्ज प्रेशर ये क्या है, देखिए फिल्टर के पास आप लोग देखते होंगे कि वहाँ पे दो पाइप लगी होती है, एक तो पंच कर दिया जाता है और एक को कंडेंसर से जोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है ना कि ये जो डिस्चार्ज प्रेशर है ये फिल्टर के पास, मतलब कंडेंसर के आउटपुट पे जब गेज लगा करके चेक किया जाता है तो वहाँ पे डिस्चार्ज प्रेशर पता चलता है कि ये गैस का डिस्चार्ज प्रेशर कितना है, ठीक है। तो ये हमारा होता है रनिंग प्रेशर, स्टैंडिंग प्रेशर और डिस्चार्ज प्रेशर। तो अब समझते हैं यहाँ पे देखिएगा, अब यहाँ पे जो हमारा आर एक सौ चौंतीस गैस है, इसका जो हमारा रनिंग प्रेशर रहेगा जब सिस्टम चल रहा है उस टाइम हम चेक करेंगे इसका प्रेशर, तो ये रहेगा आठ से दस पी एस आई. बहुत सारे लोग मैं मैंने देखा यूट्यूब पे बहुत सारे लोग पंद्रह पी एस आई, सोलह पी एस आई, बारह पी एस आई, ये सब गलत है। आपको इतना गैस नहीं चार्ज करना, अदरवाइज आपके सक्शन लाइन पे आइस आ जाएगी, मतलब कि गैस ज़्यादा हो जाएगी। तो आपको कितना चार्ज करना है, आठ से दस पी एस आई ही गैस चार्ज करना है अपनी आर एक सौ चौंतीस ए गैस, चाहे वो डीप फ्रीजर हो, चाहे वो वाटर कूलर हो, चाहे वो फ्रिज हो, चाहे कोई भी हो, जिसमें अगर आर एक सौ चौंतीस गैस डाली गई है तो उसमें आपको आठ से दस पी एस आई ही गैस चार्ज करना है, मतलब आठ दस के बीच में सेट कर देना प्रेशर। तो ये आपका हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद इसका जो स्टैंडिंग प्रेशर होता है ये कितना होता है, ये होता है अस्सी पी एस आई.
अस्सी पी एस I इसका स्टैंडिंग प्रेशर होता है। और इसका जो डिस्चार्ज प्रेशर होता है वो होता है 140 से 150 पीएसआई। मतलब कि जब हम लोग मैनिफोल्ड गेज लगाएंगे तो ही हम इस डिस्चार्ज प्रेशर को चेक कर पाएंगे। एक लगा देंगे उसका लो साइड वाला हम लगा देंगे अपने कंप्रेसर के चार्जिंग लाइन पे, और जो हाई साइड वाला रहेगा गेज उस गेज को लगा देंगे फिल्टर के इनपुट पे, मतलब कि कंडेंसर के आउटपुट पे लगा देंगे, तो वहाँ पे ये बताएगा हमारा डिस्चार्ज प्रेशर कि कितना डिस्चार्ज प्रेशर है। फिलहाल हमें इसको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, आप भी ना लगाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो हमारा ये डिस्चार्ज, लेकिन जानना जरूरी हो सकता है इंटरव्यू में पूछ ले कि डिस्चार्ज प्रेशर कितना होगा ये बताओ, तो डिस्चार्ज प्रेशर आपको बताना होगा। तो, तो एक सौ चालीस से एक सौ पचास पी एस I इसका होता है। ओके, फिर उसके बाद हमारा आर बाईस है। आर बाईस का जो रनिंग प्रेशर होता है वो होता है साठ से सत्तर पी एस I, और स्टैंडिंग प्रेशर होता है एक सौ पचास से एक सौ अस्सी पी एस I, और इसका जो डिस्चार्ज प्रेशर होता है वो होता है दो सौ पचास से तीन सौ पी एस I. फिर जो हमारा 600 गैस है, इस 600 गैस का जो रनिंग प्रेशर होता है होता है माइनस एक से जीरो पी एस I, मतलब जीरो पी एस I आप गैस चार्ज करना है, जीरो से ऊपर नहीं करना, ठीक है, माइनस एक से जीरो पी एस I. और जो इसका स्टैंडिंग प्रेशर होता है वो होता है चालीस पी एस I, मतलब जब फ्रिज बंद रहेगी तो उस टाइम जो चेक करेंगे आप प्रेशर इसका, तीस चालीस पी एस I बताना चाहिए, पैंतीस चालीस पी एस I के आसपास में बताना चाहिए। जो हमारा इसका डिस्चार्ज प्रेशर होता है ये होता है एक सौ चालीस एक सौ पचास पी एस I. और फिर हमारा जो चार सौ दस ए गैस है इसका जो रनिंग प्रेशर होता है वो होता है एक सौ बीस से एक सौ पचास पी एस I. लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे एक सौ बीस से एक सौ पचास पी एस I तो है, बट यहाँ पे आप डालेंगे एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस पी एस I, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस पी एस I he gas charge करेंगे, क्योंकि देखिए गैस जो है ना टेम्परेचर पर निर्भर करता है। टेम्परेचर अप हो जाएगा तो gas ka pressure भी अप हो जाएगा, टेम्परेचर डाउन होगा तो gas ka pressure भी डाउन हो जाएगा। इसलिए आप लोगों को करना क्या है कि जो हमारा ये गैस है, देखिए ज़्यादा अगर हो जाएगी तो इशू कर सकता है, प्रॉब्लम कर सकता है, थोड़ा सा कम रहेगा तो कोई इशू नहीं। देखिए बीस से एक सौ बीस से एक सौ पचास पी एस I तक होता है प्रेशर, लेकिन आपको चार्ज करना है एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस के बीच में ही सेट कर देना है, ठीक है। तो ये ज़्यादा बेटर होता है, हम लोग ऐसे ही गैस चार्ज करते हैं। तो एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस बहुत कर सकते हैं, तीस तक ले जाइए, इसके ऊपर मत ले जाइए, ठीक है। आपका कूलिंग जो है, आपका जो एसी रहेगा वो परफेक्ट कूलिंग करेगा। तो ये हो गया। उसके बाद हमारा स्टैंडिंग प्रेशर, तो स्टैंडिंग प्रेशर इसका होगा दो सौ साठ से दो सौ सत्तर पी एस I, और इसका जो डिस्चार्ज प्रेशर रहेगा ये होगा हमारा चार सौ पचास से पाँच सौ पी एस I. और जो हमारा बत्तीस गैस इसका जो रनिंग प्रेशर रहेगा ये रहेगा एक सौ बीस से एक सौ पैंतीस पी एस I, और इसको भी आप लोग एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस पी एस I he gas charge करिए रनिंग पे, ठीक है, ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर यहाँ पे देखिए इसका जो स्टैंडिंग प्रेशर ये है दो सौ पचास से दो सौ साठ पी एस I, जो डिस्चार्ज प्रेशर ये है तीन सौ पचास से चार सौ पी एस I, तीन सौ पचास से चार सौ पी एस I. इसके बाद फिर हाइड्रोकार्बन जो हमारी गैस होती है, जिसको कि हम लोग आर से चौंतीस की जगह पे भी डालते हैं, ये जो हाइड्रोकार्बन गैस है इसका जो प्रेशर होगा ये होगा आठ से दस और इसका जो स्टैंडिंग प्रेशर रहेगा ये रहेगा 70 से 80 पीएसआई और जो इसका डिस्चार्ज प्रेशर रहेगा ये रहेगा 140 से 150 पीएसआई। फिर लास्ट गैस हमारी है 290, ये गोदरेज कंपनी बनाती है। अभी ये नई नई चली है, अभी बहुत ज़्यादा यूज़ तो नहीं किया जाता लेकिन किया जाता है, ठीक है। तो ये 290 गैस जो हमारी है, इसका जो रनिंग प्रेशर है वो है पैंसठ से 70 पीएसआई और इसका जो स्टैंडिंग प्रेशर है ये है 130 से 135 पीएसआई और इसका जो डिस्चार्ज प्रेशर है वो है 275 से 300 पीएसआई। तो दोस्तों मैं आपको यही कहूँगा कि ये जो मैंने आपको प्रेशर बताया है ये प्रेशर एकदम सही है और आप लोग इसी तरीके से गैस चार्ज करिए। बहुत सारे चार्ट मैंने देखा यूट्यूब पे, बहुत सारे लोग कुछ ज़्यादा कम ज़्यादा कम, बट दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है, उतना ज़्यादा नहीं गैस चार्ज करना है, इसका यूज़ करना है, ठीक है। इसको सही तरीके से आप स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं या इसको लिख भी सकते हैं और इसी के ज़रिए से आप लोग गैस चार्ज करिए या वजन से करिए, ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो इतना गैस चार्ज करेंगे तो कोई इशू नहीं आएगा, फर्स्ट क्लास आपका सिस्टम काम करेगा। तो अगर कोई इंटरव्यू में पूछे कि गैस के कितने प्रेशर होते हैं तो आप बता देंगे तीन प्रेशर होते हैं। नंबर एक है रनिंग प्रेशर, दूसरा है स्टैंडिंग प्रेशर और तीसरा है डिस्चार्ज प्रेशर। जितने भी हमारे कूलिंग वाले सिस्टम में गैस चार्ज किए जाते हैं उन सारे गैसों का तीन प्रेशर होता है, रनिंग प्रेशर, स्टैंडिंग प्रेशर और डिस्चार्ज प्रेशर। तो आपको दोस्तों ये सही तरीके से समझ में आ गया होगा कि हम लोग अपने फ्रिज में, अपने एसी में, अपने डीप फ्रीजर, वाटर कूलर में कितना गैस चार्ज करें। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली सारी की सारी वीडियो आपको मिल सके। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करिए, मैं उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही।